हलो दोस्तों मेरा नाम है खुरसीद आलम और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदिदा चैनल भरगेन का सेफ आज मैं आपके लिए लाया हूँ बहुती स्पेसल रेश्पी गोंद ये गोंद मेरे गाउं की रेश्पी और ये बहुती स्पेसल है आप इसको ड्राइ फ्रूट का हलवा भी बहुत सकते हैं लेकिन असली नाम इसका गोंद है अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे गोंद बनाने के लिए हमें इन सब चीजों की जुरूत है मैं आपको इसका मीजा सबसे पहले दिखा देता हूँ ताकि आप अच्छे से बना सकें गरी, किसमिस, बादाम, चीनी, काजू, चिरोंजी और ये है गोंद मैं आपको गोंद दिखा देता हूँ और बता देता हूँ गोंद क्या है ये देखिए, ये पेंड से निकलता है अब ये किस पेंड का है मुझे पता नहीं है लेकिन ये गोंद है अब मैं आपको बताऊँगा कि ये कैसे बनाना है आपने और मखना यानि के तालब खाने इन सब चीजों की जुरूत है अब हम घी भी इस्तेमाल करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ ये देखिए, घी मेंने चड़ा रखा है कुछ चीज़ें हम फ्राइ करेंगे अब मैं आपको बताता हूँ क्या-क्या चीज़ें हमने फ्राइ करनी है जब घी अच्छी तरीके से गरम हो जाएगा तो आपने इसमें गोन डालना है सबसे पहले आप गोन डालें ये देखिए, इस तरीके से खीलें बन जाएगी, जैसे मकागी खीलें बनती है ऐसे आपने इसको फ्राइ करना है और घी गरम होना चीए अगर घी ठंडा होगा तो इस तरीके से नहीं खिलेगा और आपने इसको अच्छी तरीके से फ्राइ करना है और उसके बाद निकाल लेना है इस तरीके से निकालने, थोड़ा थोड़ा करके fry करना है जब आप थोड़ा थोड़ा करके fry करेंगे तब भी अच्छे से खिलपाएगा या फिर आपका जादा गी है तो आप एक बार में भी fry कर सकते हैं यह देखिए, गोंद मैंने फ्राइ कर लिया है, आप भी इसी तरीके से सारा फ्राइ कर लें, अब हम इसी घी में किसमिस भी फ्राइ कर लेंगे, आप भी ऐसे फ्राइ कर लें, इस तरीके से आप फ्राइ करके और इसको भी निकालने, मैं भी निकालूँगा, मक्षना तो आप उतना ही घी डालें जितना आप यूज करें, थोड़ा थोड़ा करके डालें, आप मखना निकालने से पहले एक बाद चेक कर लें, एक दम कड़क हो जाएं तब ही आप निकालें, अब मेरे कड़क हो चुके हैं मैं निकाल लूगा, इस तरीके से फ्राइ करने के कूटते थे, लेकिन आजकल हमारे पास फैसलेटी है मिक्सी की, तो हम यह मिक्सी में डालेंगे, यह देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपने इस तरीके से मोटा मोटा पीछ लेना है, यह देखिए, तब ही आपको खाने में मजा आएगा, इसी तरीके से मैं काजू पीछ लूँगा, और बाकी की चीजें भी मैं ऐसे पीछ लूँगा, आप भी इसी तरीके से सब पीछ, यह जो छुआ रहे हैं, आपने इसको मिक्सी में नहीं पीछना है, नहीं तो आपकी मिक्सी हो जाएगी खराब, आप यह इमाम दस्ते में कूटें, या फिर आप काट सकते हैं, तो ऐसे नाइप से काट लें, मैं नाइप से काटने वाला हूँ, आप भी इसी तरीके से काट लें, इस तरीके से आपने काट लेना है, यह काटने के बाद, ऐसी एक ठाली में आपने गोन डालना है, और इसको आपने ऐसे हलका हलका माल लेना है, यह देखिए, इ कोटनी पर प्राउध चासनी बनाने के लिए कढ़ाय चड़ा देनाओध चीनी और पानी मैं आपको बतांगा अपने कैसी चासनी बनानी है जब मैं इसमें सारी चीज़ें मिक्स करूँका तब आपको बताओंगा ये देखिए इस तरीके से आपने पाग बना लेना है जब ऐसा पाग बन जाएगा तब आपने गैस बंद कर देना है एक तार से थोड़ा सा कम आपने बनाना है एक तार आना निची पूरा हल्का कम आना चाहिए तब आपने गैस बंद कर देना है और इसको थोड़ा ठंडा कर देना है जैसे इसकी हवा निकल जाए जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें डालनेंगे बागी की चीजें तब आपने इसमें सबसे पहले छोरे और इसको आपने मिक्स कर देना है छोरे डालने के बाद आपने इसमें डालना है चरोंजी चरोंजी डालके आपने इसको मिक्स कर देना है उसके बाद आपने डालना है इसमें काजू और बादाम जो हमने पीस के रखे थे और फिर आप इसमें किसमिस डालने है और गरी, गरी आप अपनी सुविधा के हिसाब से गरेट भी कर सकते हैं और इसको इमाम दस्ते में कूट भी सकते हैं उसके बाद हम इसमें डाल देंगे मक्षना, सबसे इंपोर्टेट चीज अब इसमें डाल देंगे गोंद ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपने इसको कपड़े से पकड़ना है और अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है आराम से मिक्स करें मैं एक सैट से मिक्स कर रहा हूँ ताकि गिरेना इस तरीके साब अच्छे से मिक्स करें और अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी भी डाल सकते हैं मैं भी डालने वाला हूँ दो चम्मच घी आप भी डालें या फिर आप ज़्यादा घी भी डाल सकते हैं घी से कोई प्रोलम नहीं है गोंद का मतलब यह घी और ड्राइ फ्रूट और आपने ज़्यादा गीला नहीं बनाना है नहीं ज़्यादा टाइट बनाना है इस तरीके से रखना है यह देखें ऐसा होना जी आपका कॉंद आपको खाने में बहुती मजा आने वाला है ये देखे, इस तरीके से आपने बनाना है, कलर देखे, इसका कितना अच्छा है, ऐसा ही कलर आना चाहिए, और आप जहाँ रखे, आपने ये सारी चीजें गैस बंद करके डालने हैं, चालू गैस में ना डालने हैं, आज मैं आपके लिए लेके आया गौन्द और मुझे उम और अगर आपको मेरा काम पसंद आया, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करें और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेश्पी के साथ तब तक के लिए